ओम साई राम। सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चे। इस नए दिन का एक उद्देश्य है, किसी कारण से इसकी रचना हुई है। समय और जीवन दोनों ही चलते रहते हैं, इनके पीछे एक उद्देश्य है। अपने कीमती समय का उपयोग सही तरह से करना। जो समय इंसान चिंता करने में गुजारता है वो हानिकारक होता है। विश्वास करो, उसके बाद सब कुछ संभव होगा। दया और करुणा रखना। दया भावना तुम्हारी ताकत का सबूत है। जो दूसरे करते हैं वो उनका फैसला है, तुम अपने लिए निर्णय लो। खुद को बदलना है तो सिर्फ खुद के लिए बदलो, बेहतर बनने के लिए बदलो। तुम्हारा दिन शुभ और मंगलकारी हो। जय साई राम।